दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आपके अपने इस YouTube चैनल एस्ट्रो गाइड में आप सभी का स्वागत, वेलकम, अभिनंदन। दोस्तों दोस्तों हमारे द्वारा जो भी वीडियोस अपलोड हो रही हैं, आप सभी अपना प्यार, अपना स्नेह उन वीडियोस को दे रहे हैं, तो उसका तहे दिल से शुक्रिया। दोस्तों मेरी आप लोगों से ये भी गुजारिश है कि जो लोग भी इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो आप कृपया इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो आगामी दिनों में हम अपने लाइव सेशन जो है आप लोगों की सुविधा के लिए वो भी स्टार्ट कर पाएंगे। दोस्तों दोस्तों ग्रहों के भावानुसार फल जो हैं उनकी वीडियोस हमारे इस चैनल के ऊपर अपलोड हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे अपने इस टॉपिक के बारे में कि कर्जा जो है आज के टाइम में हर इंसान जो है कहीं ना कहीं एक कर्ज के रूप में है। इंसान अपनी ज़िंदगी में दोस्तों कोई भी बिजनेस करता है, मकान बनाता है या कोई भी ऐसा समारोह होता है जिसमें उसे कर्ज उठाने की नौबत जो है वो बनी रहती है। तो कर्जा उठाने में दोस्तों कोई नुकसान नहीं होता। क्या हम कर्ज जो है वो लुटा पा रहे हैं? क्या हम अपनी कमाई जो है वो ब्याजों में किसी स्वरूप दे रहे हैं? तो इन सब चीज़ों के पीछे क्या कारण, क्या लॉजिक है, उनके बारे में पूरी विवेचना करेंगे। दोस्तों मेरी गुजारिश आपसे यही है कि आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, हम इस टॉपिक के ऊपर पूरी विवेचना करेंगे। दोस्तों दोस्तों कुंडली में कर्जा जो है हम छठे भाव से देखते हैं। कुंडली में दोस्तों जब कभी भी कर्जा जब बढ़ता है इंसान का, तो उसके पीछे उसका कुंडली का छठा भाव जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। कुंडली में कर्ज के साथ साथ छठे भाव से हम रोग भी देखते हैं, ऋण भी देखते हैं, शत्रु भी देखते हैं। कर्जा उठाया, वापिस नहीं कर पाए, रोग बने, और कहीं ना कहीं वापिस ना कर पाने की इस दौड़ में दोस्तों आपका दुश्मन भी बने। मीन्स कर्ज के साथ साथ आप ये मानिए कि आपके छठे भाव के साथ साथ रोग भी हैं, ऋण भी हैं। अकेला कर्जा नहीं होता दोस्तों, छठा भाव आपका एक्टिवेट मोड में होता है। अब छठे भाव के बिल्कुल ऑपोजिट जो है वो बारहवां भाव है दोस्तों। बारहवां भाव क्या है? खर्च का है, और कहीं ना कहीं बारहवां भाव आपको एक दंड के रूप में भी मिलता है, खर्चे के रूप में भी मिलता है, हॉस्पिटलाइजेशन के खर्चे और कहीं ना कहीं रातों की नींद ना आना, ये सब प्रक्रिया जो होती है कुंडली के खाना नंबर बारह से देखते हैं जो राहु देव ऑपरेट करते हैं। मीन्स छठे भाव में केतु को एक्टिवेट आपने किया, उसके बिल्कुल ऑपोजिट आपका बारहवां भाव जो राहु के अधिकार में है। अब कुंडली में छठे भाव से आपने कर्जा उठाया, बारहवें भाव में रातों की नींद राहु ने डिस्टर्ब कर दी।
और कहीं ना कहीं दंड के स्वरूप राहु का जो अचानक जो चोट लगती है वो बारहवें भाव से ही हम देखते हैं। तो छठा और बारहवां दोनों एक्टिवेट होते हैं। कुंडली के स्वरूप कोई भी ग्रह जब किसी भी भाव में बैठता है तो उसके ऑपोजिट जो भाव होता है उसको भी कहीं ना कहीं वो देखता है दोस्तों। तो इसीलिए दोस्तों छठे भाव को एक्टिवेट करने के साथ साथ आपका बारहवां भाव भी एक्टिवेट होगा। तो आपको अपनी कुंडली के अनुसार यह देखना जरूरी होता है कि कुंडली में आपके छठे भाव में कौन से ग्रह बैठे हैं, छठे भाव का स्वामी भी कौन से भाव में बैठा हुआ है। ये प्रक्रिया हम देखते ही देखते हैं, लेकिन मेन जो कंसेप्ट होता है कुंडली में बैठे हुए केतु देव को देखना, क्योंकि कुंडली में जब कभी भी कुंडली में केतु देव डिस्टर्ब होंगे, केतु देव खराब होंगे, केतु देव की युति किसी चंद्रमा के साथ होगी, तो इन प्रक्रियाओं में कहीं ना कहीं कुंडली के कर्ज को लिया हुआ कर्ज आपका वापस कभी नहीं होता दोस्तों। इनकम बेशक आपकी जनरेट हो जाए, karz ke karan आपकी इनकम आपने बढ़ाने की कोशिश की हो, लेकिन वो कर्जा जो होगा वो बीमारी, लड़ाई झगड़े जो है बढ़ जाएंगे और कहीं ना कहीं मेंटल स्टेबिलिटी जो होगी वो भी बारहवें भाव के अकॉर्डिंग राहु के फल आपको नेगेटिव मिलेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आप ये चीज़ समझें कि छठे भाव के जो राशिपति हैं वो बुध हैं। अब बुध क्या है? बुध है आपका दिमाग, आपका हिसाब किताब, आपकी डेली रोजमर्रा की जो आप बिजनेस के रूप में डील करते हैं वो बुध देव है। बैंकिंग सेक्टर से लिया हुआ लोन भी बुध है। तो बुध छठे भाव में तो उच्च के हैं। आपने जब लोन लेना था तो हिसाब किताब प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के अकॉर्डिंग आपने लोन लिया, केतु के स्वरूप कर्जा मिला, लेकिन वही बुध देव दोस्तों बारहवें भाव में जाके नीच के भी बैठते हैं। जिस पर्पस के लिए आपने कर्जा लिया वो पर्पस ना आपके काम आया, ना वो कर्जा आपके काम आया। राहु के बारहवें भाव के कारण वो कहीं ना कहीं खर्च के स्वरूप बाहर निकल गया। तो ये प्रक्रिया को आप समझना जरूरी है। कुंडली में बैठे हुए बुध को भी देखें, कुंडली में बैठे हुए केतु को भी देखें, जो कर्ज को बढ़ाने का काम करते हैं। बुद्धि सही होगी तो सही डायरेक्शन में पैसा लगेगा, बुद्धि खराब होगी, बुद्धि आपकी कहीं ना कहीं कंफ्यूजिंग स्टेट पे होगी तो लिया हुआ कर्ज भी आपको डिस्टर्ब कर सकता है दोस्तों। मोस्टली केसेस में दोस्तों मैंने देखा है कि लोग कर्जा लेकर शेयर बाजार में पैसा लगाते हैं, Share market में पैसा लगाते हैं, नए नए ट्रेंड के रूप में कमेटियों में, किट्टियों में पैसा लगाते हैं। तो क्या आपकी कुंडली में बैठे हुए बुध अष्टम भाव में तो नहीं, बारहवें भाव में भी तो नहीं, जहाँ पे लोग इंसान जो शेयर बाजार में पैसा लगाते हैं तो कहीं ना कहीं नुकसान देने का काम करता है दोस्तों। तो इसीलिए दोस्तों कुंडली में हमेशा बुध और केतु के स्वरूप को समझना जरूरी है। अब कर्जा बढ़ेगा कैसे?
कुंडली में दोस्तों जब कभी भी केतु के छठे भाव में, मीन्स कि छठा भाव केतु का पक्का घर है दोस्तों, अब किसी के पक्के घर में उसके दुश्मन ग्रह आके बैठ जाएं तो छठा भाव डिस्टर्ब होगा। अब केतु जो है चंद्रमा और मंगल से जो है दुश्मनी चलती है, तो छठे भाव में जब कभी भी चंद्रदेव जब मंगल देव आके बैठेंगे तो केतु का ऋण लगेगा। केतु क्या है? केतु आपका मान सम्मान भी है, आपका झंडा भी है, ब्रांड भी है, आपका वंश वृद्धि भी है दोस्तों, रीढ़ की हड्डी वो भी केतु है। तो छठे भाव में बैठे हुए चंद्र और मंगल भी आपको कर्ज को बढ़ाते हैं। क्योंकि छठे भाव में चंद्रमा बैठते हैं तो केतु का ऋण तो लगता है, कहीं ना कहीं चंद्रमा भी पीड़ित होते हैं। चंद्रमा क्या है? लिक्विड कैश है दोस्तों। आपकी जेब में टिका हुआ पैसा जो है वो चंद्रमा है दोस्तों। और चंद्रमा छठे भाव में वैसे भी कहीं ना कहीं केतु के साथ हम जोड़ते हैं तो वो ग्रहण के चंद्रमा होते हैं। मन से परेशान इंसान रहेगा, कर्ज इमोशनल रूप में भी ले लेगा और वो पैसा काम भी नहीं आएगा। मंगल कहीं ना कहीं यारी दोस्तों से पैसा उठाएगा, अपने रिश्तेदारों से पैसा उठाएगा तो वो वापस नहीं होगा तो उसके साथ दुश्मनी चलेगी, लड़ाई झगड़े टकरार ये चीज़ें जो है बढ़ जाएंगी दोस्तों। तो इसीलिए छठे भाव में बैठे हुए ग्रहों को भी देखना जरूरी होता है, कुंडली में बैठे हुए केतु को भी देखना जरूरी होता है, और मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि कुंडली में चंद्र और मंगल छठे भाव में तो नहीं, तो इन चीज़ों को भी आप जरूर नोट करें। दूसरा दोस्तों, कुंडली में पैसा कहाँ से आएगा? हमें कुंडली में क्या कैसे पता लगेगा कि हमारी कुंडली में पैसे के जो योग हैं वो फंसने के योग तो नहीं है? क्या हमने किसी से कर्जा उठाया और वो कर्जा उठा के हमने कहीं पे इन्वेस्ट कर दिया, क्या वो पैसा हमारा फंस तो नहीं जाएगा? तो दोस्तों कुंडली में लिक्विड कैश जो होता है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कमाया हुआ पैसा, लिक्विड कैश, माया जो होती है वो चंद्रमा देव है वो देते हैं दोस्तों। कुंडली में चंद्रदेव खाना नंबर चार के मालिक हैं, कुंडली में चंद्रदेव खाना नंबर दो में उच्च के होते हैं। जब कभी भी किसी भी इंसान की कुंडली में खाना नंबर दो और चार में चंद्रमा बैठे होंगे, उस इंसान के पास पैसा होगा ही होगा दोस्तों। उसके हाथ में पैसा रहे, इन्वेस्ट करे, कुछ भी करे, पैसे की कमी जातकों को बहुत कम देखने को मिलती है। लेकिन अगर कुंडली में चंद्रमा कहीं आपकी कुंडली में केतु के साथ ग्रहण में हो, शनि के साथ ग्रहण में हो, कुंडली में चंद्रदेव छः आठ बारह में हो, ग्यारह में हो, तो ये जो हाउसेज होते हैं कहीं ना कहीं पैसे फंसने के योग होते हैं, मन परेशानी के योग होते हैं, मानसिक रोग जो होते हैं चंद्रमा छः आठ बारह में देते हैं। अब कुंडली में चंद्रमा जब कभी भी दोस्तों खराब होते हैं, कुंडली में चंद्रमा जब कभी भी खराब होंगे तो सूर्य, मंगल और बृहस्पति के फल भी खराब मिलेंगे।
मन खराब हुआ, टेंशन बढ़ी, मानसिक स्तर आपका खराब हुआ तो सूर्य खराब हुआ, मीन्स आपके अंदर जो जज्बा था, कॉन्फिडेंस लेवल था, वो भी खत्म। मंगल ताकत थी वो भी खत्म, गुरु जो बरकत थी, पैसा था, संस्कार थे, वो भी कहीं ना कहीं खराब होने शुरू हो जाते हैं दोस्तों। तो इसीलिए चंद्रमा को कुंडली में हमेशा अच्छा रखें। कौन से भाव में चंद्रदेव बैठे हुए हैं उस भाव के प्रति जो फल होंगे उनके उपाय आप करते रहें। कुंडली में चंद्र और केतु के तो वैसे भी दोस्तों ग्रहण लगता है, तो इसलिए चंद्र केतु जब भी कोई कुंडली में इकट्ठे होंगे तो चंद्रमा को पॉजिटिव रखें। रात्रि का जो समय होता है वो शनि और चंद्र के अधीन ही चलता है, तो इसीलिए रात को दूध ना पिएं। अगर कुंडली में आपके चंद्र शनि की युति हो, चंद्र केतु की युति हो, कुंडली में चंद्रमा खाना नंबर छः आठ बारह में हो, खाना नंबर चार जो चंद्रमा का है दोस्तों, वहाँ पे बैठे हुए केतु वो भी आपको कहीं ना कहीं सोच विचारों में डालते हैं। कर्जा इंसान कहीं ना कहीं से उठा लेता है, मानसिक तौर पे वीक होना शुरू हो जाता है, काम इंसान के बनते नहीं हैं, बेफजूल के खर्चे इंसान बढ़ा लेता है और मन से हमेशा परेशान रहता है। जातक के पास कितना भी जो है वो पैसा हो, लेकिन कुंडली में बैठे हुए केतु खाना नंबर चार में इंसान को सारी उम्र दोस्तों मानसिक तौर पे वीक रखते हैं, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों केतु का खाना नंबर चार में बैठना, केतु का खाना नंबर चार में बैठना चंद्रमा को कहीं ना कहीं ग्रहण लगता है दोस्तों, और माता का जो ऋण लगता है वो भी कुंडली में अलग वे से लग जाता है। तो इसीलिए चंद्रदेव को हमेशा अच्छा रखने के लिए माता आपके घर में जो है उनकी सेवा करते रहें, शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाते रहें, मंदिर में जाके चावल जो है साबुत उनका दान आप कर सकते हैं। थोड़ी सी चावल थोड़ी सी हल्दी में मिक्स करके आप मंदिर में डोनेट करते रहें। गुरु और चंद्र को मिला के गजकेसरी योग का निर्माण आप कर सकते हैं। दूध में केसर मिला के पी सकते हैं दोस्तों। रात को दूध ना पिएं अगर कुंडली में चंद्र शनि, चंद्र केतु का ग्रहण हो, चंद्र राहु का ग्रहण हो। तो ये चीज़ें जो हैं वो आप, आपको करनी चाहिए। कुंडली में जब कभी भी मंगल देव खाना नंबर चार में होते हैं तब भी इंसान कर्ज के रूप में पैसा उठाता है और पैसा वापस नहीं कर पाता दोस्तों। कुंडली में कभी भी इंसान मंगलवार वाले दिन कर्जा ना उठाए। ये हमारे जो काफ़ी बुजुर्ग लोग थे वो भी बताते थे दोस्तों कि मंगल को लिया हुआ कर्ज जो है वो कभी वापस नहीं होता। तो इस प्रक्रिया को भी आप हमेशा नोट करें। तो दोस्तों कुंडली में हमेशा आपको इस चीज़ को ध्यान रखना जरूरी है, कर्ज जब भी आप उठाएं तो कुंडली में मंगल उनको अच्छा रखें, चंद्रदेव उनको अच्छा रखें और केतु के उपायों के स्वरूप कुत्तों को कुछ ना कुछ जो है वो खाने को देते रहें। ये प्रक्रिया जो है आप 43 डेज करें, तीन महीने करें, हर बर्थडे के बर्थडे आप कुत्तों के लिए थोड़ा सा लंगर जो है वो लगाते रहें तो केतु कहीं ना कहीं आपके अच्छे होंगे। केतु अच्छे होंगे तो उसके स्वरूप आपके दूसरे ग्रह भी जो है कहीं ना कहीं फल अच्छा देना शुरू कर देंगे।
लाल मसर जो होते हैं दोस्तों वो भी मंगल की ही एनर्जी के स्वरूप माने जाते हैं। तो लाल मसर जो हैं उनका दान भी आप चार मंगलवार, छः मंगलवार आप शिवलिंग पे अर्पण करें, मंदिर में देते रहें, तो उससे भी कर्ज के छुटकारे आपको मिल सकते हैं दोस्तों। मंगल की एनर्जी को अपने से दूर करें अगर कुंडली में आपके मंगल देव खराब हैं, क्योंकि मंगल और चंद्र जब भी मिलते हैं तो माँ लक्ष्मी योग का निर्माण होता है, पैसे आने के जो साधन है वो बन जाते हैं दोस्तों। कुंडली में खाना नंबर चार में बैठे हुए केतु के लिए आप 400 ग्राम चने की दाल बहते पानी में जल प्रवाह करें, चार वीरवार कर लें, वीरवार से लेकर चार दिन लगातार कर लें। केले का दान मंदिर में देते रहें, इससे भी केतु खाना नंबर चार के फल जो है वो आपको अच्छे मिलने शुरू हो जाएंगे। मानसिक तौर पे अगर आप वीक हैं तो गले में चांदी की चैन, गोल्ड की चैन जो वो पहन सकते हैं दोस्तों। कानों को छिदवा के रखें तो ये फल आपको अपनी आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग भी अच्छे मिलेंगे दोस्तों। तो दोस्तों कर्ज के स्वरूप मैंने आपको भी पूरी विवेचना जो है वो बताई है। आप अपनी कुंडली में भी जरूर देखें कि कौन से ग्रह, कौन से भाव आपके पीड़ित हैं और आपको कर्ज क्यों उठाना पड़ रहा है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हम आगामी दिनों में लाइव सेशन जो है आप लोगों की सुविधा के लिए भी शुरू कर पाएंगे और नोटिफिकेशन की जो बेल है दोस्तों उसको भी आप प्रेस कर लें, तो कि हमारे द्वारा जो भी वीडियोस आपको अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बने रहे चैनल के ऊपर, मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।